पास्ता तो बच्चे हों या बड़े, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आज मैं आप सभी के साथ घर पर पड़ी हुई सामग्री से बहुत ही आसानी से ये पास्ता बनाकर दिखाऊँगी, जिसे आप मात्र पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकती हैं। पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम इसे बॉईल करने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए एक कढ़ाई में हम डालेंगे लगभग एक लीटर जितना पानी। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जितना नमक। पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। जब पानी हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर डेढ़ कप जितना पास्ता। इतना पास्ता तीन से चार लोगों को सर्व करने के लिए काफ़ी है। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप चीज़ों का मेज़रमेंट बढ़ा सकती हैं। अभी हम इस पास्ता को अच्छे से मिक्स करेंगे और कम से कम दो से तीन मिनट के लिए पानी में पकने देंगे। पास्ता को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी ये पककर तैयार हो जाता है। पास्ता को कभी भी आप ज़्यादा ओवर बॉयल ना करें, अदरवाइज़ इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। जब पास्ता हल्का बॉयल हो जाए तो उसे चाकू से इस तरीके से कट करके देखें। अगर ये इजीली दो पीसेस में कट रहा है, यानी पास्ता अच्छा बॉयल हो चुका है, तो बस इस स्टेज पर जितना भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है उसे हम अलग निकाल देंगे। और इस स्टेज पर हम जल्दी से इस पास्ता के ऊपर ठंडा पानी डालेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, पास्ता की जो कुकिंग है वो यहीं रुक जाएगी और पास्ता जो है वो ओवर बॉयल नहीं होगा। तो पास्ता हमारा बॉयल होकर तैयार है। अभी हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर एक कढ़ाई रखी हुई है, इसमें डालेंगे हम दो से तीन चम्मच जितना ऑयल। ऑयल को हल्का गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक पिंच जितनी हींग, जिससे खुशबू अच्छी आती है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक ये हल्का सा भुन ना जाए। अगर आप इसमें लहसुन नहीं खाते हैं तो लहसुन आप स्किप भी कर सकते हैं। अभी हम डालेंगे इसमें एक महीन कटा हुआ प्याज। प्याज को भी सभी चीज़ों के साथ हल्का सा भून लेंगे। हमें यहाँ पर प्याज को सिर्फ सॉफ्ट करना है, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं भूनेंगे। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच जितना धनिया पाउडर। सभी मसालों को इसमें अच्छे से भून लेंगे। मसालों को भूनते समय आप गैस की फ्लेम को एकदम धीमा रखें, अदरवाइज़ मसाले जो हैं वो इसमें जल जाएंगे। मसालों को हल्का सा सौते करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है। टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएं इसके लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना नमक। नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। याद रखें आप इसमें नमक ज़्यादा ना डालें, क्योंकि हमने पास्ता को बॉईल करते समय भी उसमें नमक डाला था। तो बस पूरे टमाटर को इसमें अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे।
टमाटर अच्छा सॉफ्ट हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे एक महीन कटा हुआ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी मिक्स कर देंगे। शिमला मिर्च को हमें ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हल्का क्रंची रखेंगे, जिसका टेस्ट पास्ता के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। शिमला मिर्च को हल्का सा सौते होने के बाद अभी हमने जो पास्ता बॉईल करके रखा था उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे अपना एक सीक्रेट मसाला, जो कि है ये मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से पास्ता का जो टेस्ट है वो जस्ट डबल हो जाता है और बच्चे को मैगी मसाला बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो बच्चे तो आपकी उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे इसे। तो मैंने यहाँ पर एक सैशे जितना ही मैगी मसाला यूज़ किया है, इसे भी डालकर इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इस पास्ता को कम से कम एक मिनट के लिए मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको ये ज़्यादा ड्राई लगे तो आप चाहें तो इस स्टेज पर इसमें एक से दो चम्मच पानी भी डाल सकते हैं, जिससे पास्ता में जितना भी मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो ये हमारा एकदम टेस्टी पास्ता बनकर तैयार है। सबसे लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिक्स करेंगे। तो आप भी इस तरीके से अपने घर पर ये पास्ता ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। और इस पास्ता में हमने जिन भी चीज़ों का यूज़ किया है वो सभी हमारे घर पर इजीली अवेलेबल होती हैं। तो आप इस पास्ता को गर्मा गर्म सर्व करें, अदरवाइज़ चाहें तो अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं। ठंडा होकर भी ये बहुत अच्छा लगता है, तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं। एक बार फिर से मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।